हम सभी मूवी थियेटर में जाकर मूवी देखना पसंद करते हैं, पर क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि आखिर मूवी थियेटर में लगे मखमली पर्दे के पीछे कौन सी दुनिया है? जब आप नई ब्लॉकबस्टर मूवी का मजा ले रहे होते हैं, तब आप काफी कुछ खो भी रहे होते हैं। जब सिनेमा हॉल की लाइट्स बंद होती हैं, तब उस अंधेरे में काफी रहस्यमय दुनिया भी बन रही होती है। सिनेमा हॉल चलाने वाले नहीं चाहते हैं कि आप इन रहस्यों को जानें, उन Secrets पर से पर्दा हटाने के लिए। नंबर दस, आप बीमार पड़ सकते हैं। हम मूवीज जाते हैं रिलैक्स होने के लिए, रोजमर्रा की जिंदगी से कुछ अलग घंटे बिताने के लिए। हम सिनेमा हॉल बीमार पड़ने के लिए नहीं जाते, मगर असल में तो होता यही है। अगर आप एक थ्री डी फिल्म देखकर लौटें, जब हम पूरी तरह खुद को एक थ्री डी फिल्म देखने में लगा देते हैं, तब हमारी आंखें हमारे ब्रेन को ये मैसेज भेजती है कि आप घूम रहे हैं, जबकि आपके कान के भीतर वाला लिक्विड जो कि मोमेंट वाला मैसेज ब्रेन को भेजने का काम करता है, तो वो कोई ऐसा मैसेज नहीं भेजता। इसका कारण यह है कि आप एक ही पोजीशन में निष्क्रिय बैठे होते हैं। कई लोगों को ब्रेन, आंखों और कान के बीच इस तरह के मिक्स्ड संकेतों से मतली होने लगती है। मेरे लिए तो उन सस्ते चश्मों के पैसे देना ही बीमारी का एक एहसास जैसा है। कई लोग हॉरर फिल्में देखने के दौरान बेहोश भी हुए हैं। साल 2016 में तो टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में जब कैनिबल थीम वाली हॉरर फिल्म रॉ का प्रीमियर हुआ, तो उसमें से कई लोग ऑयल में बेहोश होकर गिर पड़े थे। एक दर्शक के सिर पर इतनी गहरी चोट आई कि उसे हॉस्पिटल में भर्ती करना पड़ गया था। याद रखें, जब नशे में हो तो मूवी थिएटर जाने की गलती ना करें। ऑरेगोन में एक शख्स कुछ बियर पीकर रॉग वन मूवी देखने चला गया और थिएटर में उसको नींद लग गई। फिर क्या था, जब वो जागा तो देखा कि थिएटर बंद हो चुका है। आखिरकार उसको 911 पर डायल करके खुद को बाहर निकलवाना पड़ा। नंबर नौ, ऑडियो विजुअल झूठ। मुझे इस बात पर डाउट है कि आप कभी ईयर प्लग लेकर थिएटर में गए हो, पर आपको उसके बारे में सोचना चाहिए। हालांकि मूवीज के लिए इंडस्ट्री स्टैंडर्ड वॉल्यूम पिचासी डेसिबल है, पर थिएटर्स 130 या फिर इससे भी ज्यादा डेसिबल वॉल्यूम पर मूवीज चलाते हैं। इतना वॉल्यूम तब होता है जब एक जेट टेक ऑफ कर रहा होता है। यूएस के एक्सपर्ट्स लोगों को 90 डेसिबल वॉल्यूम से ज्यादा की मनाही करते हैं, पर थिएटर्स को वॉल्यूम के लिमिट तय कराने वाला कोई कानून नहीं है, इसलिए ये सब यूं ही चलता रहता है। अगर आपको लोकल थिएटर वाला ये कहकर एडवर्टाइज कर रहा है कि वो आपको एक्सट्रीम डिजिटल में मूवीज दिखाने वाला है, तो आप इस बहकावे में मत आइए, क्योंकि एक्सट्रीम डिजिटल सिर्फ एक standard movie digital projection system का फैंसी नाम है। दरअसल theatre high end IMAX system की बजाय इस सस्ते और आसानी से मेंटेन होने वाले सिस्टम को इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये कतई नहीं है कि आईमैक्स हमेशा ही सबसे बेहतर है। एक आईमैक्स के लिए स्टैंडर्ड साइज होती है बहत्तर फीट की और चौड़ाई बावन फीट की लंबाई, पर सभी थिएटर्स के पास फिट करने की जगह नहीं होती। हालांकि फिर भी वो खुद को आईमैक्स बताने से बाज नहीं आते। एग्जाम्पल के तौर पर अगर न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर वाली एएमसी एम्पायर की आईमैक्स स्क्रीन की बात करें तो ये सिर्फ अट्ठावन बाय अट्ठाईस की है, जो कि स्टैंडर्ड साइज के आधे से कुछ ही ज्यादा है। अब आप मूवी देखने जाने से पहले इस बात पर रिसर्च करके जाएं कि आप मूवी आईमैक्स में देखने जा रहे हैं या लाईमैक्स में।
नंबर आठ, स्नैक कॉम्बोज खरीदने से कोई पैसे नहीं बचते। स्नैक्स चबाने का लुत्फ फ़िल्मों में जाने के सबसे अच्छे हिस्सों में से एक है। हालाँकि आपको ये ध्यान रखने की आवश्यकता है कि यदि आप कंसेशन स्टैंड पर उन स्नैक्स कॉम्बो में से एक खरीद रहे हैं तो आपको ठगा नहीं जा रहा है। उदाहरण के लिए इस थिएटर में जो कि नंबर चार कॉम्बो है, उसमें हॉट डॉग, नाचोस और बड़े पेय अलग अलग खरीदने पर आपको केवल बारह सेंट का अंतर आएगा। कॉम्बोज ग्राहक को केवल ये भ्रम देते हैं कि वे पैसे बचा रहे हैं, जिससे वे खाने के लिए जरूरत से अधिक भोजन खरीदने के लिए प्रोत्साहित हो जाएँ। आप वास्तव में नॉर्मल से ज़्यादा खर्च कर डालते हैं और आपको बस एक मामूली कार्डबोर्ड स्नैक होल्डर ही एक्स्ट्रा मिलता है। अगली बार जब आप फ़िल्म में कॉम्बो लेने की सोचें तो इससे पहले एक बार इसको जोड़ तोड़ कर दिमाग में ज़रूर सोचिएगा। नंबर सात, स्टाफ भी मज़े करता है। आपको घटिया सी थ्री डी ग्लासेस बेचने के बाद और यहाँ वहाँ गिरे पड़े आपके पॉपकॉर्न्स उठाने के बाद मूवी थिएटर के स्टाफ को भी आराम की ज़रूरत पड़ती है। अक्सर थिएटर कर्मचारी को उनके पसंद की कोई सी भी फ़िल्म फ्री में देखने दी जाती है। उन्हें इसके लिए असल में प्रोत्साहित भी किया जाता है ताकि वे कस्टमर्स के सवालों के जवाब दे सकें। हालाँकि चीज़ें अब पहले जैसी बेहतर नहीं रहीं। कुछ साल पहले थिएटर बंद हो जाने के बाद यहाँ के कर्मचारी विशालकाय साइज़ की गेमिंग के लुत्फ के लिए वहाँ के बड़े पर्दे पर प्ले स्टेशन और एक्स बॉक्सेस चला लेते थे। वैसे सिनेमा स्क्रीन पर कॉल ऑन ड्यूटी, वो भी सुपर साउंड के साथ खेलने का मज़ा ही कुछ और होता होगा। अगर आप किसी मूवी थिएटर में काम करने वाले को जानते हैं तो उनके साथ जाकर इसका मज़ा ले सकते हैं। कई मूवी थिएटर्स अपने कर्मचारियों को उनके परिवार वालों या दोस्तों के लिए मुफ़्त में टिकट भी देते हैं। बस आप ज़्यादा सवाल मत कीजिएगा। नंबर छह, आपका थिएटर साफ़ नहीं है। थिएटर मालिक फुल शो चलाकर अपना पैसा बनाते हैं। इसके चलते वो दो शो के बीच में इतना समय नहीं देते हैं कि ऑडिटोरियम साफ़ हो पाएगा। कई बार क्लीनर्स को पूरे हॉल को साफ़ करने के लिए कुछ मिनट ही मिलते हैं। एक शो खत्म होते ही वो अगला शुरू हो जाता है, इसलिए वो सिर्फ़ ऊपर ही ऊपर हल्की फुल्की झाड़ू लगा पाते हैं, ना कि वैक्यूमिंग, ना ही कारपेट क्लीनिंग। उनको सफ़ाई के लिए दिन पूरा खत्म होने का इंतज़ार करना पड़ता है। इसी वजह से तो आपके लोकल थिएटर का कारपेट चिप चिप सा होने लगता है, जिसे आप शायद पसंद भी करते हो। अगर आप थिएटर में क्लीनिंग करने वालों की मदद करना चाहते हैं तो आपको अपना कचरा खुद ही बाहर ले जाना होगा। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो इतना तो आप कर ही सकते हैं कि अपने कचरे को नीचे कहीं यहाँ वहाँ निपटाने के बजाय सीट के ऊपर ही डाल दें। इससे क्लीनर्स को सफ़ाई करने में आसानी होती है। अगर आप उन लोगों में से हैं जिन्हें थिएटर में बच्चों को साथ ले जाना पसंद है तो आप ऑयल की बजाय बाथरूम में जाकर डायपर्स बदलें। एक डिज्नी फ़िल्म के तुरंत बाद क्लीनर्स को यह बिल्कुल नहीं सुहाता कि उन्हें सीट के नीचे कोई भरे हुए डायपर्स मिले। नंबर पाँच, आपको कुछ चौंकाने वाले प्रीव्यू देखने को मिल सकते हैं। सबसे ज़्यादा इरिटेशन तो इस बात से होती है कि आप शो शुरू होने के बताए वक्त पर पहुँच तो जाते हैं, मगर शो तय वक्त से आधे घंटे बाद शुरू होता है। ऐसा जानबूझकर किया जाता है ताकि थिएटर मालिक आपको स्नैक्स बेच सकें और एडवर्टाइजमेंट से कमाई कर सकें। थिएटर वाले इस वक्त में आपको आगे आने वाली फ़िल्मों के प्रीव्यूज भी दिखाते हैं ताकि आप दोबारा थिएटर में लौट आएँ।
अक्सर ये प्रीव्यूज उन्हीं तरह की फिल्मों के होते हैं जैसी फिल्म आप देखने गए होते हैं। जैसे डिज्नी की फिल्म के दौरान डिज्नी की तर्ज पर ही बनने वाली फिल्मों के प्रीव्यूज देखने को मिलेंगे। हालांकि साल 2016 में कैलिफोर्निया के एक थिएटर में फाइंडिंग डोरी देखने गए व्यूअर्स तब हैरान हो गए जब उन्हें सेथ रोगन की R rated comedy sausage party का प्रीव्यू दिखाया गया, जिसमें ना सिर्फ भद्दे जोक्स थे बल्कि गालियां भी थीं। आपको अगर ये गलत लगा तो और सुनिए। साल 2013 में फ्लोरिडा में परिवार इंतजार कर रहे थे फ्रोजन फिल्म देखने का और चला दिया गया खुल्लम खुल्ला सेक्सुअल थ्रिलर निम्फोमेनियक का प्रीव्यू। फिर क्या था, थिएटर मैनेजर डर के मारे फ्रोजन हो गया। नंबर चार, महंगे पॉपकॉर्न। हम पहले ही देख चुके हैं कि मूवी स्नैक्स महंगे होते हैं। क्या आप जानते हैं कि मूवी पॉपकॉर्न सबसे अच्छी फ्लेट स्टिक से भी ज्यादा महंगे पड़ते हैं? यूके के सिनेवर्ल्ड में एक किलो पॉपकॉर्न का भाव जोड़ के देखें तो पैंसठ पाउंड का पड़ता है और बेहतरीन एबरडीन एंगस के मांस की एक किलो एजेड विंग रिब कितने की पड़ती है? सिर्फ सत्तावन पाउंड की। इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है कि आप इसे खरीदने से खुद को रोक नहीं पाते हैं। पॉपकॉर्न मेकर्स कोकोनट ऑयल और कनोला ऑयल की मदद से जन्नत की खुशबू बना डालते हैं। इस तरह वे आर्टिफिशियल स्मेल वाली ट्रिक इस्तेमाल करते हैं। पॉपकॉर्न भले उतने फ्रेश नहीं होते हैं जितना कि आप सोचते हैं, फिर भी टेस्ट उनका अच्छा ही रहता है। पॉपकॉर्न दो दिनों तक फ्रेश रह सकते हैं, पर ऐसा भी नहीं है कि हमने ये सुना हो कि थिएटर वालों ने बहुत सारे पॉपकॉर्न एक हफ्ते तक चलाए हों। खास बात यह है कि थिएटर मालिकों को पैसा कमाने के लिए स्नैक्स बेचना ही एकमात्र बड़ा जरिया मिलता है। पहले एक और दो महीने तक तो थिएटर में चलने वाली फिल्म की टिकट से होने वाली कमाई का बड़ा हिस्सा सीधा स्टूडियो के पास चला जाता है। थिएटर्स तो तभी पैसा बना पाते हैं जब मूवी तीन या उससे ज्यादा महीनों तक चलती हो। अगर हम पॉपकॉर्न के महंगे दामों को ना चुकाएं तो थिएटर मालिक थिएटर चला नहीं पाएंगे। नंबर तीन, आपको बहुत सारे ऐड दिखाए जाएंगे। जैसा कि हमने पहले ही बताया कि फिल्म के पहले आपको ऐड दिखाए जाते हैं। ये एक और तरीका है जिससे थिएटर मालिक अपनी कमाई करते हैं। इसीलिए हर साल इन ऐड का टाइम लगातार बढ़ता ही जा रहा है। अब तो प्रोजेक्टर शुरू होने से फिल्म शुरू होने तक आधे घंटे तक ऐड दिखाए जाते हैं। इससे ऑडियंस को गुस्सा आने लगता है। हालांकि मूवी एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू दस फीसदी की दर से हर साल बढ़ रहा है, इसीलिए इसके जल्द बंद होने की कोई उम्मीद ना ही करे। औसतन तीस सेकंड के मूवी थिएटर एड के लिए हर महीने प्रति स्क्रीन करीब साढ़े तेरह सौ पाउंड चुकाने होते हैं। इसमें कोई ताज्जुब वाली बात नहीं है कि थिएटर ज्यादा से ज्यादा ऐसे ऐड चाहेंगे। हाँ, पर इन विज्ञापनों से बचने का और मूवी शुरू होने के एकदम ठीक समय पर पहुंचने का एक तरीका हो सकता है। आप एक काम करें, टिकट पर फिल्म शुरू होने का समय भले ही सही ना हो, पर उसके खत्म होने का समय जरूर सही होता है। ऐसे में आप फिल्म की लंबाई के हिसाब से अंदाजा लगा लें कि फिल्म किस समय शुरू होगी। नंबर दो, हॉल की सबसे अच्छी सीट लीजिए। सिनेमा हॉल की सभी सीटें एक जैसी नहीं बनी होती हैं। जब ऑडिटोरियम को डिजाइन और मेंटेन किया जा रहा होता है, तब ऑडियो टेक्नीशियंस अपने इक्विपमेंट से रिलेटेड काम के लिए ज़्यादातर पीछे से दो तिहाई वाली सीट पर बैठते हैं। अगर आपको वो सीट मिलती है तो आपको सिनेमा देखने का बेहतर एक्सपीरियंस मिलेगा। अगर आपको सॉफ्ट साउंड पसंद है तो दीवार के पास वाली सीट आपके लिए बेहतर है। अगर आपको बेस्ट सीट मिल जाती है और आप उस पर जाकर बैठ भी जाते हैं और कप होल्डर में बड़ा वाला महंगा सोडा रखते हैं तो जरा सोचिएगा कि उन्नीस सौ इक्यासी से पहले क्या होता होगा। ये वो साल था जब कप होल्डर ईजाद किया गया था। क्या इससे पहले लोग सोडा अपने पैरों के बीच रखते थे ताकि उनकी जांघें ठंड से जम जाएं, या फिर वो अपने ड्रिंक को फ्लोर पर रखते थे ताकि वो इसे ढोल ना सकें? ये एक दुविधा है, याद रहे, गलती ना करें। नंबर वन की बात करने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अगर आप इस वीडियो को एंजॉय कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम हर रोज ही फैक्ट से भरे हुए मजेदार वीडियोस अपलोड करते हैं और हाँ, अपडेटेड रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, नहीं तो आपको इस बात का पछतावा होगा कि आप अमेजिंग नॉलेज से चूक गए हैं जो आपके ब्रेन की बेस्ट खुराक होती है। चलिए अभी वापस चलते हैं। नंबर एक, आपको गुप्त तरीकों से चीजें बेची जाती हैं। हम जानते हैं कि थिएटर्स आपको ज्यादा से ज्यादा स्नैक्स बेचना चाहते हैं। आपको ये पता होना चाहिए कि वे ऐसा करने से कभी खुद को रोकेंगे नहीं। शॉपिंग मॉल और सुपरमार्केट की तरह ही मूवी थिएटर्स भी आपके पॉकेट या कहें कि बैंक बैलेंस से ज्यादा से ज्यादा पैसा निकलवाना चाहते हैं। इन्हें इस तरह डिजाइन किया जाता है कि आप मूवी थियेटर में घुसने से पहले कंसेशन स्टैंड से गुजरते हैं। अगर आपके साथ बच्चे होते हैं तो वो उनके पसंदीदा मूवी कैरेक्टर्स को पॉपकॉर्न की बकेट्स पर ही देख लेंगे। ये कलाकारी वहां की दीवारों पर भी चारों तरफ होती है। मूवी से पहले का एक्स्ट्रा लॉन्ग एडवर्ट सेशन आपको लॉबी में जाकर ट्रीट का मौका देता है। शायद आपको अपना सामान बेचने के लिए ये इतने बेचैन हो जाते हैं कि कहीं-कहीं तो पॉपकॉर्न मेकिंग मशीन के ऊपर लगे एग्जॉस्ट से निकलने वाली अरोमा को पंपिंग और केमिकल के द्वारा बढ़ा देते हैं। इससे खुशबू न सिर्फ ऑडिटोरियम के बाहर के एरिया में फैलती है, बल्कि आपकी सीट तक भी इस तरह पहुंचाई जाती है कि आपको वहां बैठे-बैठे भूख महसूस होने लगे। कौन होगा जो इस सब के बाद भी खुद को पॉपकॉर्न खरीदने से रोक सकेगा? क्या आपने यहाँ दिखाई गई किसी भी थिएटर ट्रिक को पहले कभी नोटिस किया है? क्या आप इन चालाकियों से बचने का तरीका जानते हैं? या हो सकता है कि आपने मूवी थिएटर में एक्सबॉक्स खेला हो। खैर, जो भी किया हो, नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। देखने के लिए शुक्रिया।